नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel IAS PCS academy में। और जो आपकी आगामी परीक्षा है UPPCSJ की, तो उसमें जो आपका पॉलिटी का सेक्शन है तो उसको लेकर मैं आपको प्रीवियस ईयर जो भी आपके पॉलिटी से क्वेश्चन पूछे गए हैं तो मैं आपके जो है वो क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करता हूँ जो भी प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं। तो हम लोगों ने मूल अधिकार देख लिए थे, तो आज हम लोग जो है राज्य के नीति निर्देशक जो तत्व आपका चैप्टर है एवं मूल कर्तव्य का, इन दोनों चैप्टरों के जो क्वेश्चन हैं पूछे गए हैं अभी तक, तो इनसे जुड़े हुए जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं तो वो आज के वीडियो में हम लोग सारे के सारे कवर करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को किस देश के संविधान से लिया गया है, तो किससे लिया गया? ये आपका लिया गया था आयरलैंड से। चलिए दूसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान की आत्मा है, जो संविधान के सामाजिक दर्शन को समाविष्ट करते हैं, उपरोक्त कथन किसने कहा था? तो ये स्टेटमेंट पूछा गया था किसका था, तो ये आपका है ग्रेनविल ऑस्टिन के द्वारा ये स्टेटमेंट दी गई थी। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक तत्व संविधान के किस भाग में उल्लिखित हैं? तो आपके जो भाग आपका चार है तो उसमें आपके दिए गए हैं राज्य के नीति निदेशक तत्व। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि भारत के कल्याणकारी राज्य का विचार परिलक्षित होता है, तो आपका किसमें परिलक्षित होता है? तो ये आपका अगर आप देखेंगे तो आपकी जो संविधान की उद्देशिका और राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, तो इनमें जो है आपको कल्याणकारी राज्य का जो है विचार देखने को मिलेगा। इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। ए और सी दोनों ही कथन सही है। नेक्स्ट पांचवा नंबर अगर हम लोग क्वेश्चन देखें तो भारतीय संविधान सामाजिक क्रांति के द्वारा सामाजिक न्याय की स्थापना के लिए निम्नलिखित में से कौन से मार्ग का प्रावधान करता है? तो, तो जो हमारा संविधान है वो किसका प्रावधान करता है? तो ये आपका करता है प्रजातांत्रिक समाजवाद, option number D. Next question हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः पे आते हैं कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व के पीछे बाध्यकारी बल है, तो किस, किसका जो है, किस पे जो है बाध्यकारी बल है किसका? तो ये लोकमत का बाध्यकारी बल है, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का सीधा संबंध है, तो इसका जो है सीधा संबंध किससे है? ये जो है केवल सामाजिक न्याय, केवल राजनीतिक न्याय, केवल आर्थिक या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका जो सीधा सीधा संबंध है वो उसमें आपको राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत मिल जाएंगे सामाजिक न्याय, राजनीतिक न्याय, आर्थिक न्याय, इन सभी से संबंधित है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है उपयुक्त सभी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ पे आते हैं कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, तो आपके, तो ये किस तरीके के हैं? तो ये आपके हैं, अ, जो आपके पढ़ेंगे ये आपके, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन जो है तो यहाँ पे आपका पूछा गया कि न्यायोचित हैं, गैर न्यायोचित हैं, सभी न्यायोचित नहीं हैं लेकिन इनमें से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो है ये आपके गैर न्यायोचित हैं, तो अगर इनको लेकर आप जो है कोर्ट नहीं जा सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि नौ नंबर, अब हम लोग नौ नंबर पे आते हैं कि तो यहाँ पे स्टेटमेंट दे रखा है कि कथन संख्या एक है कि राज्य की नीति के निदेशक तत्व किसी न्यायालय के द्वारा पर, प्रवर्तनीय नहीं है। इनको लेकर आप न्यायालय में नहीं जाएंगे कि संविधान में ये बात लिखी है और गवर्नमेंट आपको ये चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं कर रही है। ये चीज़ें देखिए जो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में दी गई हैं चीज़ें, तो इनको जो है जो गवर्नमेंट हमारी होती है ये सुविधा के अनुसार जो है इनको लागू करती है। जो चीज़ दी गई है अपने आर्थिक संसाधन या अन्य संसाधनों को जब उसके पास उपलब्ध हो जाते हैं तो परिस्थितियों के अनुसार जो है समय समय पर जो इसमें चीज़ें दी गई हैं उनको लागू करती है। और तो यहाँ पे आपका पहला कथन सही हो जाएगा। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व देश के शासन के मूलभूत हैं, तो दोनों ही कथन आपके आ, सही दिए हुए हैं। आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर दस अगर हम लोग देखें तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत क्या है? तो तो ये ऐसे सिद्धांत हैं जिनके द्वारा जो है राज्य को अच्छा शासन चलाने का निर्देश दिया जाता है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में दिया गया है कि एक अच्छी सरकार किस तरीके से काम करेगी। नेक्स्ट हम लोग ग्यारह नंबर पे आते हैं कि निम्नलिखित में से किस संशोधन के द्वारा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों पर वरीयता दी गई है? तो ये किसमें दी गई थी? तो ये आपके बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको वरीयता मिली थी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे कि निम्नलिखित राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में से कौन सा संविधान के बयालीसवें संविधान के द्वारा अंतः स्थापित किया गया था? तो इसमें जो स्थापित किया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा क्या चीज़ जोड़ी गई थी कि उद्योगों के प्रबंध में, उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों यानी श्रमिकों का उसमें भाग लेना इसमें जोड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लागू करना किसका कर्तव्य है? तो ये राज्य का कर्तव्य है, यानी कि हमारी सरकार का। हाँ, क्वेश्चन नंबर चौदह पे आते हैं। तो चौदह कह रहा है कि इस भाग के अंतर्विष्ट उपबंध किसी न्यायालय के द्वारा परिवर्तनीय प्रवर्तनीय नहीं होंगे, फिर भी इनमें अकथित इनमें अधिक कथित जो है तत्व देश के शासन में मूलभूत हैं और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का एक कर्तव्य होता है। तो बताइए कि ये बात जो है कौन से अनुच्छेद के द्वारा किस अनुच्छेद में लिखी गई है? तो वही पूछा गया था सीधा सीधा कि किसमें ये बात लिखी, तो ये बात आपकी लिखी गई है अनुच्छेद थर्टी सेवन में। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं कि भारत के जो संविधान में जो है सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने से संबंधित प्रावधान कहाँ पर वर्णित है? तो ये आपके अनुच्छेद अड़तीस में वर्णित है, सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने से संबंधित प्रावधान। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद अड़तीस में प्रयुक्त पद जो न्याय पद प्रयुक्त है किसको सूचित करते हैं? जो अनुच्छेद अड़तीस में न्याय दिया हुआ है तो वो न्याय किसके लिए दिया हुआ है? तो ये आपका दिया है सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, तीन तरीके का न्याय जो है दिया गया है। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि भारत के संविधान में की जो प्रस्तावना है उसमें कितने तरीके का न्याय दिया, तो वहाँ पर भी आपको तीन तरीके का न्याय मिलेगा, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक।
क्वेश्चन नंबर सत्रह पे आते हैं तो क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि गरीब तथा निर्धन अभियुक्त जो अधिवक्ता को नियुक्त करने में असमर्थ है, कोई गरीब आपका अभियुक्त है जो अफोर्ड नहीं कर सकता एक एडवोकेट को, तो उसको जो है दी जाने वाली निःशुल्क विधिक सहायता, तो उसको जो निःशुल्क विधिक सहायता है तो वो क्या है, तो वो आपका पड़ता है कि वह अब भारत के संविधान के अनुच्छेद 21 सपठित अनुच्छेद उनतालीस का का, देखिए अनुच्छेद 21 और उनतालीस का का मिला के पढ़ेंगे तो इसके अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति का मूल अधिकार अभिनिर्धारित होता है, तो निःशुल्क विधिक सहायता का जो है अधिकार उसको मिलेगा अगर आप अनुच्छेद 21 और उनतालीस का का जोड़कर पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 18 में आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान राज्य के नीति निर्देशक तत्व के सिद्धांत का भाग है, तो कौन सा आपका पड़ता है, गरीबों की विधिक सहायता। वही है कि गरीबों की विधिक सहायता से मतलब यहाँ पे है कि उनको निःशुल्क जो है कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है एडवोकेट को, तो उनको निःशुल्क उनके लिए वकील जो है हायर करना, उनको जो है निःशुल्क मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा जो है भारतीय संविधान के अंतर्गत एक मौलिक अधिकार नहीं है, तो इसमें से कौन सा नहीं है, आपके ऑप्शन दिए हुए हैं कि आ, बा और जो सा दिए हुए हैं, तो इनमें से पूछा गया था कि आपसे कौन-कौन से नहीं है। तो यहाँ पे जो आपका दिया गया है चारों, अच्छा ऑप्शन चारों नहीं दिख रहे हैं, तो इस तरीके से आप देखेंगे तो आपका समानता का अधिकार दिया हुआ है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार भी मिला है, संवैधानिक उपचारों का भी अधिकार मिला, और दा जो है समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, ये आपको जो है मौलिक अधिकार नहीं है क्योंकि ये एक नीति निर्देशक तत्व है जो इसकी जो है चर्चा हम लोग ऊपर भी कर चुके हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। इनमें से कौन सा मूल जो है मौलिक कर्तव्य नहीं आता, तो केवल दा नहीं आएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर मैचिंग का क्वेश्चन दे रखा है, तो चलिए मैचिंग का क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 22 में अगर हम लोग देखेंगे तो उनतालीस का का में आपको क्या मिलेगा, तो उनतालीस के का में आपको मिलता है निःशुल्क विधिक सहायता, और तैंतालीस में आपको जो मिलता है वो मिलता है कामगारों के लिए निर्वाह मजदूरी, और चवालीस में मिलती है आपको समान सिविल संहिता, पचास में बात करता है कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथक्करण, जो है अनुच्छेदों में ये बातें लिखी गई हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्व नहीं है, तो बता पूछ, तो इसमें आपका देखिए भोजन, आश्रय एवं कपड़ा पाने का अधिकार, ये आपका नीति निर्देशक तत्व नहीं है। बाकी निःशुल्क विधिक सहायता, कान पाने का अधिकार और कर्मकार के लिए, कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी, ये आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में जो है ये चीज़ें वर्णित हैं। संविधान के अंतर्गत काम का अधिकार कहाँ पर है, कहाँ पर पाया जाता है, तो संविधान के किस में पाया जाता है, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में पाया जाता है काम का अधिकार।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निर्देशक तत्व नहीं है। इसमें पूछा गया आपका कौन सा नहीं है, ऑप्शन में से आपको बताना। तो, तो जो नागरिकों व गैर नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता है, इसकी चर्चा नहीं है। देखिए नागरिकों और गैर नागरिकों की बात नहीं है कि यहाँ पर समान सिविल संहिता तो दी है, लेकिन नागरिकों एवं गैर नागरिकों के लिए तो इस तरीके की यहाँ पर बात नहीं है। बाकी आपका रहा ग्राम पंचायत का संगठन और काम, शिक्षा, लोक सहायता और न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण, ये चीज़ें वहाँ पर दी गई हैं राजकीय नीति निर्देशक तत्वों में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखते हैं कौन सा अनुच्छेद जो है समान नागरिक सिविल संहिता की बात करता है, तो अनुच्छेद चालीस में इसका वर्णन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे आते हैं कि भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में वर्णित नहीं है, तो वर्णित नहीं है इसमें, तो आपको बताना था कौन सा नहीं वर्णित है। तो इसमें जो आपका पड़ता है कि चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए निःशुल्क अनिवार्य सहायता, ये आपका इसमें वर्णित नहीं है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कह रहा है कि ग्राम पंचायतों का गठन जो नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत है, तो कौन से अनुच्छेद में आपका अनुच्छेद चौलास चालीस में बात करता है कि ग्राम पंचायतों का गठन होगा, ये बात आपकी लिखी है अनुच्छेद अट्ठाईस में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सॉरी मैंने आपको अनुच्छेद अट्ठाईस बोल दिया, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस था, अनुच्छेद यहाँ पे चालीस होगा आपका। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का नीति निर्देशक तत्व है, तो इसमें बताना है कि आपका कौन सा है। तो ग्राम पंचायतों का गठन अभी हम लोग चर्चा कर चुके हैं अनुच्छेद चालीस, तो ये जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं कि संविधान के अंतर्गत प्रसूति राहत के प्रावधान, प्रसूति राहतों के प्रावधान किस अनुच्छेद में दिए गए हैं, तो ये आपके दिए गए हैं अनुच्छेद बयालीस में। यहाँ पे देखिए एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, लेकिन मैं जानबूझ के नहीं पढ़ रहा हूँ क्योंकि फिर आपको रिवीजन करने में बहुत ज़्यादा ही टाइम लग जाएगा। वैसे मैं आगे बढ़ा देता हूँ स्लाइड, तो अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है तो उसको आप देख सक-, देख भी सकते हैं। तो इस तरीके से आप खुद को देख लीजिए अगर बाई चांस किसी क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व राजकीय नीति निर्देशक तत्वों में नहीं है, तो कौन सा इनमें से नहीं है आपका, नागरिकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था जो है नहीं है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन नंबर बत्तीस पे अगर हम लोग आएँ, देखिए यहाँ पे जैसे मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे जब क्वेश्चन पूछा गया, जैसे कि ये आपका क्वेश्चन पूछा गया उन्नीस सौ सत्तानवे में, उन्नीस सौ सत्तानवे में ये प्रावधान नहीं था, हो सकता है कि इसको अमेंडमेंट करके अभी हो चुका हो, तो ये चीज़ें आप ये मत समझिए कि मैंने आपको गलत पढ़ा दिया, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ बुक के हिसाब से ही पढ़ा रहा हूँ। ये क्वेश्चन आपसे उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा गया था, तो उन्नीस सौ सत्तानवे में जैसी स्थिति थी उस हिसाब से मैं आपको क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूँ। तो ये जो है मैं आपको ये इसमें मेरा कोई ओपिनियन खुद का नहीं है, जैसी बुक आपको दिखाई पड़ रही है स्लाइड में जैसा क्वेश्चन दिख रहा है आपको उसी तरीके से मैंने आपको पढ़ाया है। तो इसमें आप ऐसा ना समझिए कि कोई भी क्वेश्चन आपको लगे कि हाँ अमेंडमेंट होके कोई चेंजेस आ चुके हैं तो इसमें आपने चेंज नहीं किया। ये जो है मैं आपको सिर्फ और सिर्फ बुक का ओपिनियन ही बता रहा हूँ अपनी तरफ से। मैं इसमें अगर मुझे लगता है कि कुछ जोड़ दो तो मैं उसमें जोड़ देता हूँ, अदरवाइज़ मैं आपको सिर्फ और सिर्फ बुक की ही जानकारी दूंगा। और फिर भी देखिए, मैं अगर कोई चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेनेशन जैसे कि इस तरीके का आपकी व्याख्या नीचे दी होती है कि अगर कोई भी चेंजेस हुआ है तो वो कब हुआ है, तो ये इसमें एक्सप्लेनेशन दिया होता है डायग्राम में। लेकिन मैं अगर इसको पूरा पढ़ जाऊँगा तो इसमें आपका बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा, क्योंकि अब तो इतना ज़्यादा आपके पास में टाइम है नहीं। तो इसको अगर आप चाहें तो इसको रोक कर आप पढ़ सकते हैं अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का नीति निर्देशक तत्व है? तो इसमें पूछा गया है कौन सा है, तो आपका ग्राम पंचायतों का संगठन, अनुच्छेद चालीस हम लोग कई बार देख चुके हैं। नेक्स्ट थर्टी थ्री क्वेश्चन नंबर कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें असत्य आपको बताना था। तो जो संविधान का अनुच्छेद सैंतालीस है, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, अन्य कमजोर वर्गों के उत्थान से संबंधित नहीं है। अनुच्छेद आपका सैंतालीस से संबंधित नहीं है, क्योंकि ये संबंधित है आपका पोषाहार एवं जीवन स्तर को ऊपर उठाने और लोक स्वास्थ्य से संबंधित है अनुच्छेद सैंतालीस। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद वो क्वेश्चन नंबर चौंतीस पे आए कि समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता की अवधारणा किस अनुच्छेद के अंतर्गत दी गई है? तो ये आपकी दी गई है अनुच्छेद उनतालीस के एक के अंतर्गत, उनतालीस ए के अंदर। और थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्व नहीं है, इनमें से कौन सा नहीं आपको बताना था। तो इसमें जो आपका शिक्षा का अधिकार है ये नहीं है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत। बाकी आपके ये समान सिविल संहिता, ग्राम पंचायतों का संगठन, निःशुल्क विधिक सहायता, ये सब दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की बात करें तो संविधान संशोधनों के द्वारा सम्मिलित किए गए निम्नलिखित उपबंधों का सही कालानुक्रम संविधान संशोधन के अंतर्गत सम्मिलित किए गए। तो सबसे चीज़ें पहले कौन से ऐड हुई, उसके बाद में कौन सी हुई, तो इस तरीके से आपको क्रम में लगाना था। तो सबसे पहले कौन सी चीज़ ऐड हुई थी, तो अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले आपकी हुई थी निःशुल्क विधिक सहायता। और उसके बाद में अगर हम लोग बात करें तो क्या चीज़ें ऐड हुई थी, उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में अपील के लिए प्रमाण पत्र, और उसके बाद में आपका नगर पालिका अधिनियम बना था। और लास्ट में अगर इन ऑप्शन में देखेंगे तो शिक्षा का अधिकार, मूल अधिकार सबसे लास्ट में बना था। तो आपका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। थर्टी सेवन नंबर अगर हम क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है पूछा गया, तो इसमें जो आपका नहीं है वो है प्राइवेट उद्योगों को सहायता का जो है प्रावधान इसमें नहीं है। थर्टी एट नंबर पे आ जाता है कि अधोलिखित संविधान के किस अनुच्छेद में देश के पर्यावरण संरक्षण अथवा संवर्धन है। वही बात है कि पर्यावरण को लेकर और वन्य जीव संबंधों की, वन्य जीव जो हैं इनकी रक्षा के प्रावधान कौन से अनुच्छेद में दिए गए हैं, ये पूछा गया था। अनुच्छेद ये देखिए अड़तालीस का जो आपका कहा है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर पर्यावरण से रिलेटेड कोई इशू पूछा जाता है, पर्यावरण से पूछा ही जाता है लगभग, तो ये अनुच्छेद आपको बिल्कुल याद ही कर लेना है, क्योंकि ये जो है आपसे क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है।
अब हम लोग नेक्स्ट थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा राज्य के नीति निदेशक तत्व नहीं है। तो अस्पृश्यता का अंतर ये नहीं है, ये कहाँ पर आपका मैंने आपको मौलिक अधिकार में पढ़ाया था, अनुच्छेद आपका सत्रह जो है अस्पृश्यता से संबंधित है, तो ये इसमें यहाँ पे नहीं आएगा। रोमन कैथोलिक पादरी केस जो था जॉन वालमन जॉन वालन मार्टन बनाम भारत संघ संबंधित है, तो ये किससे संबंधित था? ये आपका था एक समान सिविल संहिता कानून से संबंधित था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक सिविल संहिता से संबंधित है। कई बार हम लोग देख चुके हैं अनुच्छेद आपका चवालीस जो है इससे संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी टू नंबर जो है आपका मैचिंग का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आपको आर्टिकल दिए हैं और इस तरीके से आपको मिलाने थे, तो चलिए हम लोग मिलाते हैं। तो पर्यावरण का संरक्षण एवं संवर्धन हम लोगों ने अभी पीछे भी देखा था, किसमें आ जाएगा आपका अड़तालीस का ए में। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस तरीके से ये जो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार ये जो है आपसे रिपीट होता है। अगर हम लोग भारत की जो है भारत की प्रभुता की रक्षा की बात करें तो ये आपका किसमें आएगा, चलिए पूरा मैं आपको इस तरीके से दिखा देता हूँ। तो इसमें जो आपका पर सेकंड नंबर वाला पहला वाला कहाँ पे आ गया, ये आपका अनुच्छेद अड़तालीस के ए में आ गया, अड़तालीस के ए में आ गया। सेकंड नंबर अगर हम लोग बी की बात करें तो ये आपका भारत की प्रभुता की रक्षा करना, ये किसमें लिखा गया, ये आपका लिखा गया अनुच्छेद इक्यावन ए के सब क्लॉज सी में। और हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का परिरक्षण करना, ये बात कहाँ पर लिखी है, ये लिखी गई है आपकी अनुच्छेद एक सौ जो आपका पड़ेगा एक इक्यावन के ए के एफ में मिलेगा, ये आपका मिलेगा, सी वाला आपका टू में मैच हो जाएगा। और संसद सदस्य की दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता ये आपकी मिलेगी एक सौ दो में, अनुच्छेद एक सौ दो के सब क्लास टू में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री कह रहा है कि उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों, ये हम लोग देख चुके हैं, तैंतालीस के ए में आता है। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद पर्यावरण संबंधित संरक्षण से संबंधित नहीं है। तो पर्यावरण को लेकर किसमें जो है बात नहीं की, तो अनुच्छेद आपका इक्यावन ए का आई जो है इसमें जो है पर्यावरण से रिलेटेड कोई भी बात आपकी नहीं दी गई। बाकी आपके अनुच्छेद अड़तालीस के इसको तो हम चर्चा कर ही चुके हैं। बाकी एक आपका अनुच्छेद आता है जो इक्यावन ए का जी सब क्लॉज जो है इसमें आपका जो है पर्यावरण के मुद्दे इसमें शामिल हैं। मौलिक कर्तव्य जो है दिए हुए हैं, तो हमारा मौलिक कर्तव्य है कि जो है पर्यावरण को की सुरक्षा करना, तो इस तरीके से वहाँ पर भी आपका एनवायरनमेंट का थोड़ा सा इशू आ जाता है। पैंतालीस नंबर कहते हैं कि समान कार्य के लिए समान वेतन संविधान में कहाँ पर उल्लिखित है, तो ये आपका उल्लिखित है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। नेक्स्ट आते हैं फोर्टी सिक्स नंबर पर, देखें कि सी के दफ्तर, सी के दफ्तरी बनाम O P Gupta A I R उन्नीस सौ इकहत्तर सुप्रीम कोर्ट ग्यारह सौ बत्तीस के निर्णय में अंतर्ग्रस्त था, तो क्या चीज़ इसमें जो है संबंधित थी? तो ये आपका मौलिक अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्व तो दोनों ही इसमें जुड़े हुए थे, अंतर्ग्रस्त थे। 47 नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जो है पशुपालन के संगठन से संबंधित है? पशुपालन के संगठन से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? तो ये आपका पशुपालन संबंधित है, आपका अनुच्छेद 48। 48 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 50, अनुच्छेद 50 के अंतर्गत लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक्करण करने के लिए कौन से कदम, कौन कदम उठाएगा? देखिए यहाँ पे क्या है कि न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच में कोई भेद ना हो तो ये जो है हमारे संविधान में प्रावधान कर दिया, अनुच्छेद 50 में लिख दिया गया कि न्यायपालिका अपने कार्यों में स्वतंत्र होगी, कार्यपालिका अपने कार्य अपने अलग अलग देखी, एक दूसरे के मामले में दखल नहीं देगी। तो ये बात लिखी गई है कि अनुच्छेद 50 के अंतर्गत, और इसको पृथक करने के लिए कौन कदम उठाएगा, तो ये क्वेश्चन पूछा है, तो इसमें कौन उठाएगा? ये राज्य उठाएगा। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। 49 नंबर क्वेश्चन जो है आपका मैचिंग का है, चलिए इसको भी हम लोग मैच कर लेते हैं। तो आपका उनतालीस का काम है आपका आ जाएगा, तो हम लोग कई बार देख चुके हैं। निःशुल्क जो है विधिक सहायता, अनुच्छेद दो सौ तेरह, दो सौ तेरह की बात करें तो इसमें आता है आपका राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति, और 123 में आएगी राष्ट्रपति की। इस तरीके से आप आर्टिकल याद करेंगे। एक सौ, एक सौ तेरह में, एक सौ तेईस में आपको मिलेगा, देखिए किस तरीके से यहाँ पे 1 2 3, वही अगर आप अक्षरों को उलट देंगे तो दो की जगह एक कर देंगे तो इस तरीके से आपका मिल जाएगा राज्यपाल। तो अनुच्छेद 44 में किस बात की चर्चा है? समान नागरिक संहिता की। और अनुच्छेद 50 जो है न्यायपालिका कार्य, कार्यपालिका से पृथक्करण दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 50 पे आए तो कह रहा है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा के उन्नयन के लिए प्रयत्न करेगा। तो ये बात किसमें, यह बात आपकी अनुच्छेद 51 में लिखी गई है कि राज्य जो है वो अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा के लिए उन्नत, उन्नयन प्रयत्न करेगा। नेक्स्ट हमारा 51 और लास्ट क्वेश्चन हमारा है, ये आपका नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्यों का लास्ट क्वेश्चन है। तो चलिए इसको देखते हैं कि कथन दे रखा है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान के अनुच्छेद 19 का जो सब क्लॉज 2 है में वर्णित निर्बंधों की युक्ति युक्तता तय करने में सहायता हो, सहायक होते हैं। कारण इसमें दे रखा है जो है वो आपका है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व मूल अधिकारों से वरिष्ठ घोषित किए गए। नहीं, वो वरिष्ठ नहीं है। वरिष्ठ कौन है? वरिष्ठ आपका मूल अधिकार है। तो इस चक्कर में आपका जो ये जो कथन है आपका राइट हो जाएगा और आपका जो रीजन जो कारण दिया हुआ है वो आपका कारण गलत हो जाएगा। चलिए अब हम लोग हमारा ऑप्शन चूज कर लेते हैं। तो इसमें कहाँ पे दिया है, वही आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ए सही है किंतु आर गलत है। तो अगले वीडियो में हम लोग जो है का क्या पढ़ेंगे, मौलिक कर्तव्य से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।